रुक करते हैं अगली बड़ी खबर का, जो सरसों तेल से है। बता दें ग्लोबल मार्केट में तेल के भाव में तेजी के बाद भी घरेलू मार्केट में खाने वाले तेल की कीमतों में गिरावट देखने को मिली है। यहां पर सरसों, सोयाबीन समेत कई तेलों की कीमतों में कटौती देखने को मिली है। इसके साथ ही कुछ तेल की कीमतों में कोई खास बदलाव नहीं हुआ है। इसके साथ ही कारोबार की मांग कमजोर होने के बाद भी सीपीओ और पामोलियन तेल की कीमतों में सुधार देखने को मिला है। आपको बता दें आयातित तेलों की मांग भी नहीं के बराबर है, जिससे पिछले साल के मुकाबले इस बार अप्रैल में आयात लगभग 13% घट गया है। सीपीओ और पामोलियन तेल के मुकाबले विशेषकर उत्तर भारत में सरसों रिफाइंड भी काफी सस्ता हुआ है। वहीं सीपीओ और पामोलियन के केवल भाव ही नहीं, देश में इन तेलों की मांग भी ना के बराबर देखने को मिली है। स्थानीय उपभोक्ता आयातित तेलों की कमी को सरसों, मूंगफली, सोयाबीन, बिनौला जैसे तेल पूरा कर रहे हैं। सरकार को राज्य सरकारों से अपील करना चाहिए कि तेल तिलहन की कीमत बढ़ाने पर ध्यान देना चाहिए उन्हें। इसके साथ ही एजेंसी सस्ते में उपलब्ध सरसों का स्टॉक तैयार कर ले, जो जरूरत के वक्त उनके काम आएगी। वहीं आयातित तेलों की कमी को पूरा करने के लिए बड़े पैमाने पर सरसों का रिफाइंड तैयार किया जा रहा है, जिससे अधिक सरसों उत्पादन होने के बावजूद आगे जाकर सरसों में दिक्कत आ सकती है। वहीं सूत्रों ने बताया कि पिछले हफ्ते के मुकाबले सरसों दाने का भाव 50 रुपए टूटकर 7,615 से 7,665 रुपए प्रति क्विंटल पर बंद हुआ। सूत्रों ने कहा कि विदेशी बाजारों में तेजी के बावजूद डीओसी मांग कमजोर होने से सोयाबीन दाने और सोयाबीन लूज के भाव 50-50 रुपए की हानि के साथ 7,000 से 7,100 रुपए और 6,700 से 6,800 रुपए प्रति क्विंटल पर ये बंद हुए। तो ये थी बात खाद्य तेलों की कि सरसों, सोयाबीन समेत कई तेलों की जो कीमतें हैं उनमें कटौती देखने को मिली है। इसके साथ ही तेल की जो कीमतों में कोई खास बदलाव अभी नहीं हुआ है। तो बड़ी खबरों में अभी बस इतना ही, लेकिन और बड़ी अपडेट्स के लिए आप जुड़े रहिए मार्केट टाइम्स टीवी के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।